हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त R K and welcome to my YouTube channel. Last video में मैं बताया था एक ऑडियो मिक्सर के साथ आप Audacity में तीन ऑप्शन दिया था आपको, क्योंकि इतना अच्छा खासा मैं ऑप्शन दिया था, तीन ऑप्शन दिया था कैसे आप Laptop Ke Sath Audacity Mein आप कैसे कवर सॉन्ग आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। आज मैं बताऊं, कुछ लोगों ने मुझे कमेंट किए थे कि आर के भाई हमारा पास ऑडियो मिक्सर नहीं है, साउंड कार्ड है, वी एट का साउंड कार्ड है, तो v8 sound card में Audacity में कैसे हम अच्छा खासा कवर सॉन्ग बना सकते हैं, रिकॉर्ड कर सकते हैं। देखिए, मैं हर इंसान को ज़्यादा कुछ इनिशियल स्टेज में हम इतना ज़्यादा कुछ इन्वेस्टमेंट करने का ज़रूरत नहीं है। अगर मैं शुरू से ही बोला हूँ, हम लोग ये हमारा जो Home Studio Setup बनाने के लिए हम जितना ज़्यादा खर्चा करेंगे, जितना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगे, उतना अच्छा हमको क्वालिटी मिलेगा। लेकिन हमेशा हम ऐसा नहीं कि हमारा घर Home Studio Setup बोले क्या था, अपने के लिए हमारा घर में एक छोटा सा सेटअप हम बना रहे हैं। ऐसे नहीं कि लाखों रुपया यहाँ पे खर्च कर देंगे, नहीं है, ऐसा करने का बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। हमको एक प्रोफेशनल यहाँ पे स्टूडियो नहीं बना रहे हैं, हमारा शौक के लिए, हमारा खुशी के लिए, हमारा डेली लाइफ में ईजी वे में कैसे हम गाना करके हमारा शौक पूरा कर सकें, बस हमारा हॉबी को पूरा कर सकें। तो हम सबसे, मैं तो हमेशा सोचता हूँ कि हम सबसे कम में कैसे हम अच्छा खासा क्वालिटी हम पा पाएंगे, यही मैं मेरा मकसद हमेशा है। आप बिलीव नहीं करेंगे, मैं शुरुआत में, मैं जब मेरा पहला गाना मैं रिकॉर्ड किया था, मैं मोबाइल का जो ईयरफोन है ना, उसमें ही Audacity में रिकॉर्ड किया था। तो आज मैं बता रहा हूँ, हमारा पास v8 sound card है और ये v8 sound card में हम कैसे Audacity के साथ Laptop में, मेरा साथ, मेरा पास Laptop है, Audacity में हम कैसे कवर सॉन्ग बना सकेंगे। हम Audacity इसीलिए हमको यूज करना पड़ेगा, रिकॉर्ड तो हो जाता है, हम इफेक्ट करना है, जो अलंकार बोलते हैं ना, हमारा गाना को जो शार्प करना है और शार्प करना है और क्रिस्टल क्लियर वॉइस करना है हमारे वोकल को। सब लोग गाते हैं, हम जो बातें करते हैं और यही बातों को मैं एडिट कर देंगे ना हम, और सुरीला बन जाता है। तो इसीलिए हम Audacity का सहारा लेके जो भी नॉइज, उसमें हम नॉइज रिमूव कर सकते हैं। तो इसलिए इसमें मल्टी फंक्शन है। तो हम आज बात करेंगे एक v8 sound card में कंडेंसर माइक के साथ। आप चाहे तो डायनामिक माइक भी यूज कर सकते हैं, कोई बात नहीं, जो है आपके पास वही यूज करके काम शुरू करो साहब। ऐसा कभी भी नहीं सोचना कि मेरा पास कम पैसा है, मेरा पास वो होना चाहिए था, ये होना चाहिए था, बड़ा बड़ा ब्रांडेड इक्विपमेंट्स मेरा पास रहना था। ये बिल्कुल बकवास है, बिल्कुल सोचिए मत साहब। आपको अगर रियली इंटरेस्ट है ना, जो है उसमें ही शुरू करो, तो दिन आएगा आपके पास सब कुछ रहेगा आपका हाथ में, अच्छा क्वालिटी वाला आप मिलेगा। ईयरफोन से ही शुरू करो। मैं आपको आज दो ऑप्शन देता हूँ, दो अच्छा ऑप्शन देता हूं, ताकि आपका वॉइस और लाइव में ऑडियो टेस्ट करके आपको दिखाऊंगा। मैं क्या कर रहा हूं, इसके साथ बहुत सारा केबल आता है, ये इसको कनेक्ट करने के लिए ना बहुत सारा केबल आता है। मैं आज क्या कर रहा हूँ, वो सब केबल को यूज नहीं कर रहा हूँ। मैं आज जो जो केबल्स मुझे चाहिए मैं आपको पहले दिखा देता हूँ। मैं आज यूज कर रहा हूँ, देखिए 3.5 mm का ऐसे दो पॉइंट रहने वाला 3.5 mm का ये जो ऑक्स है ना 3.5 mm का, दो साइड में 3.5 mm का एक केबल लिया हूँ और एक sound adapter, USB sound adapter लिया हूँ। बस इतना ही मुझे चाहिए। और मैं हेडफोन लिया हूँ और कंडेंसर माइक, कंडेंसर माइक जो बी एम एट हंड्रेड का कंडेंसर माइक हो अथवा डायनामिक माइक हो, कोई भी माइक आपके पास जो है उसमें काम शुरू कीजिए। कंडेंसर माइक यूज कर रहा हूँ और मेरा पास Laptop में Audacity में हम रिकॉर्ड करेंगे। तो पहले मैं इसको कनेक्टिविटी आपको दिखा देता हूँ, मैं आपको थोड़ा क्लोजअप में दिखा देता हूँ। देखिए, आज तक आपको सभी लोगों ने बताया होगा कि जब कनेक्शन करेंगे आप यहाँ पे लाइव वन में कनेक्शन करना, लाइव टू में कनेक्शन करना, लाइव वन में करना, लाइव टू में, हमेशा सभी सभी लोग, मैं भी बताया हूँ। लेकिन आज मैं जो ट्रिक बता रहा हूँ, ये ट्रिक ध्यान से सुनिए। ये ट्रिक बहुत अच्छा खासा काम करता है। हमारा जो कंडेंसर माइक है, ये जो कंडेंसर माइक का 3.5 पॉइंट mm काम हम क्या करेंगे, कंडेंसर माइक का जगह में लगा देंगे और हमें सिर्फ उसके साथ जो केबल आया है ना वो कुछ भी हम यूज नहीं करेंगे। वो इसके साथ जो v8 sound card के साथ जो केबल आया है हम इसको यूज नहीं करेंगे। सिर्फ ये देखिए ऐसा वाला केबल जो 3.5 mm दो साइड वाला केबल एक लेना है और ऐसे साउंड स्प्लिटर लेना है यूएसबी वाला। और आपको अगर Laptop में रिकॉर्ड कर रहे हैं तो ये सफिशिएंट है। अगर आपको Laptop से में नहीं करना है तो इसके साथ एक ओटीजी कनेक्ट कर दीजिए, करके आप मोबाइल में कीजिए। मैं Laptop में आज करूंगा तो इसको सिर्फ ये करूंगा। तो ये क्या करना आपको, यहाँ पे देखिए जो स्पीकर, जो हेडफोन और स्पीकर करके लिखा है ना, सॉरी ईयरफोन और स्पीकर, उधर ही लगाने का, ईयरफोन और स्पीकर में लगा देने का। और इसको लेके क्या करने का, इसको लेके हम यहाँ पे साउंड फिल्टर में हमें जहाँ पे माइक का ऑप्शन उधर लगा देने का और इसको लेके हमने Laptop में लगा देंगे, Laptop में लगा देंगे, काम खत्म। और हमारा जो हेडफोन, हमारा जो हेडफोन है साउंड कार्ड में नहीं लगाएंगे, क्योंकि हम ज़्यादा कुछ इसमें अंदर इनपुट दे रहे हैं ना, ये नॉइस करता है और साउंड ज़्यादा छड़ छाड़ साउंड करना शुरू कर देता है। हम Laptop हेडफोन क्या करेंगे, Laptop में लगा देंगे। हमको गाना Laptop में सुनना है तो Laptop में जो Audacity में हम रिकॉर्ड करेंगे ना, तो Laptop में हमको गाना सुनना है। तो यही है इसका सेटिंग। तो आपको देखा सिर्फ दो केबल में कनेक्शन दिया हूँ। अगर हाँ, यहाँ पे आपको अगर कोई मोबाइल से कारोकी प्ले करना चाहते हैं तो आपको क्या करना, फिर भी लाइव वन लाइव टू में नहीं देने का। आप क्या करना, अगर कोई दूसरा मोबाइल से आप कारोकी प्ले कर रहे हो तो आपको जो एडिशनल इंस्ट्रूमेंट दिया गया है, कंपनी इंस्ट्रूमेंट, उधर ही लगा देने का। तो यही हो गया सीक्रेट सेटिंग। इसमें आप अच्छा खासा बिना नॉइज वाला थोड़ा बेहतर क्वालिटी का आप रिकॉर्ड कर पाएंगे। यही है सेटिंग। आप सेटिंग और एक बार देख लीजिए, कुछ भी नहीं है, मैं पूरा आपको दिखा देता हूँ। ऊपर लेके हेडफोन में, हेडफोन Laptop में कनेक्ट किया हूँ, मैं Laptop में लगा दिया। देखिए हेडफोन, यही है सेटिंग, कुछ भी नहीं। आपको क्लोजअप में भी एक बार दिखाऊंगा। देखिए कंडेंसर माइक आके v8 sound card में कंडेंसर माइक का जगह पे लगा है और सिर्फ एक ही केबल में लगाया हूं, जहां पे 3.5 mm का केबल में लगाया हूं। उसको कहां से कनेक्ट किया हूं, आउटपुट दिया हूं स्पीकर से। स्पीकर से आउटपुट लेके ये देखिए साउंड अडैप्टर में माइक्रोफोन जहां पे ऑप्शन है उसमें लगाया हूं और ये यूएसबी में Laptop में कनेक्ट कर दिया हूं। और मैं हेडफोन, हेडफोन मेरा Laptop में लगाया हूं। ये सीक्रेट टेक्निक है साहब, बहुत लोग इनको कोई भी बताया नहीं होगा, मैं बताया हूं। अगर हाँ, यहाँ पे और भी एक सीक्रेट टेक्निक बता रहा हूं। अगर आपको Audacity में ज़्यादा आइडिया नहीं है, आप चाह रहे हैं आपका वोकल और आपका कारोकी दोनों मिक्स एक हो के जाके Audacity में रिकॉर्ड हो, नहीं तो मोबाइल पे रिकॉर्ड हो, यहाँ पे आप क्या करेंगे, और एक, और एक मोबाइल से ट्रैक प्ले करेंगे। लेकिन वो मोबाइल से जब ट्रैक प्ले करेंगे ना, आपको कहाँ पे लगाना है, उसका इनपुट देना है एडिशनल, एडिशनल इंस्ट्रूमेंट करके है ना, अकम्पनी इंस्ट्रूमेंट, उसमें आपको कारोकी प्ले कर देना। अभी हम क्या करेंगे, Audacity में रिकॉर्ड कर रहे हैं तो कारोकी हम Audacity में प्ले करेंगे और, और क्या करेंगे, मैं हेडफोन Laptop में कनेक्ट किया हूं। तो अभी हम चलते हैं लाइव टेस्ट करके। आज जो भी वोकल मैं रिकॉर्ड करूंगा, मेरा गाना पूरा यही टेक्निक देखिए, condense sorry V eight hundred on है। तो दो ऑप्शन मैं आपको बताऊंगा, दो ऑप्शन में आप कैसे, कैसे आप गाना रिकॉर्ड कर पाएंगे। अभी चलते हैं पूरा कंप्यूटर स्क्रीन का ऊपर। उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करता हूं, अगर अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। आपके लिए मैं बहुत मेहनत करके एक एक वीडियो बनाता हूं, बिलीव कीजिए। तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन का ऊपर। तो फ्रेंड्स, ये पहला ऑप्शन है, हम Audacity ओपन कर दिए हैं देखिए Laptop में, और हमें कुछ बेसिक सेटिंग करना है। हमेशा देखिए हम यूएसबी यूज़ कर रहे हैं, ये वाला हमेशा थोड़ा ध्यान दीजिए। यहाँ पे जो यूएसबी लिखा है ना, माइक्रोफोन यूएसबी, हमेशा सिलेक्ट करना। आप हरी भरी में टेंशन में ये भूल जाते हैं लोग, तो हमेशा ध्यान देना। पहला हम कारोकी यहाँ से इनपुट करने से पहले हमारा जो यूएसबी यहाँ पे है ना यूएसबी, इसको सिलेक्ट कर देना और हमको स्टेरियो में करना है और स्पीकर, स्पीकर में रहने दीजिए। और इसका जो माइक्रोफोन का वॉल्यूम है ना, रिकॉर्डिंग वॉल्यूम थोड़ा सेवेंटी, सेवेंटी फाइव तक अंदर रखना, ज़्यादा नहीं करना, ज़्यादा नॉइज होगा। तो ये जो माइक्रोफोन है ना हमेशा यूएसबी में सिलेक्ट करके रखना है, जो माइक का सिंबल। तो अभी हम क्या करेंगे, ट्रैक को इंपुट करेंगे और उसका ऊपर हम रिकॉर्ड करेंगे। ट्रैक को इंपुट करने के लिए क्या करेंगे, फाइल में जाएंगे, इंपुट ऑडियो, तू मेरा मेरा गाना पे करूँगा, हाँ तो हो गया। इसको ओपन कीजिए, ये आ गया। अभी देखिए मैं आपको रिकॉर्ड करूँगा। जब रिकॉर्ड करूँगा, अभी पहला ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर वन मैं बता रहा हूँ, इको के साथ रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और जब रिकॉर्ड करूँगा ना, ये नीचे रिकॉर्ड होगा, सिर्फ हमारा वोकल इको के साथ रिकॉर्ड होगा, ये कारोके के साथ मिक्स होके नहीं होगा। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि हमने म्यूजिक का इनपुट हमने v8 sound card को नहीं दिया है। ये ऐसे टेक्निक यूज करने से क्या होता है, हमारा जो वॉइस है ना उसको और सुरीला हम बना सकते हैं, उसमें नॉइज रिमूव कर सकते हैं। एक बार म्यूजिक के साथ मिक्स होके हमारा वॉइस रिकॉर्ड हो जाएगा ना, फिर उसमें थोड़ा क्लियर करना, क्लैरिटी देना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। तो इसीलिए मिक्स म्यूजिक सेपरेट यहाँ पे रहेगा और हमारा वोकल इको के साथ, ये पहला वाला ऑप्शन इको के साथ मैं दिखा रहा हूँ, इको के साथ यहाँ पे नीचे रिकॉर्ड होगा। तो चलिए रिकॉर्ड करेंगे, transport recording, recording new track, अभी देखेंगे।
तू आज मेरी रूह से जो गुजर गई है, सांस मेरी सोच के ये निखर गई है।
बस इतना ही रहने दीजिए। मैं थोड़ा वॉल्यूम ज़्यादा दे दिया था इसलिए ज़्यादा आ गया है। आप थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन कीजिए माइक के साथ तो थोड़ा अच्छा आपको खर्चा आ गया। अभी देखेंगे ये कैसे आया है, आप सुनाता हूँ। अभी देखिए इसको मैं म्यूट कर देता हूँ ट्रैक को। तो ये देखिए ये सब जो दिखाई दे रहा है ना, ये नॉइज़ है। ये नॉइज़ को हम भी हटाएंगे, पहले आप सुन लेंगे कैसे आ रहा है, थोड़ा दे के सुन रहे थे।
तू आज मेरी रूह से जो गुजर गई है, सांस मेरी सोच के ये निखर गई है।
देखिए हम ज़्यादा वायर v8 sound card में कनेक्ट करेंगे ना, ज़्यादा प्रॉब्लम होगा, ज़्यादा नॉइज क्रिएट होगा। ये सिंपल टेक्निक यूज कीजिए, देखिए कितना क्लियर हुआ है। और ये जो नॉइज है ना, इसको हम आसानी से हम रिमूव करेंगे। Audacity का ट्यूटोरियल में मैं बताया हूँ, आप देखिए। मैं इतना ही आपको एग्जाम्पल दिखाया। अगर आप पूरा गाना रिकॉर्ड करेंगे तो सही फार्मूला, बाद में हम ये दोनों को मिक्स कर देंगे। दोनों को मिक्स करने के लिए कंट्रोल ए, Tracks, mix, mix and render. देखिए मिक्स हो गया हमारा गाना उधर के साथ। तो अभी इसको प्ले करते हैं, देखो गाना के साथ
तू आज मेरी रूह से जो गुजर गई है,
हम इको के साथ इसको रिकॉर्ड किए, तो ये हो गया हमारा ऑप्शन नंबर वन। तो फ्रेंड्स अभी मैं ऑप्शन नंबर टू के बारे में बात, बात करूंगा। कनेक्टिविटी सेम, इसमें कनेक्टिविटी कुछ भी नहीं निकालने का। जो दो वायर मैं अटैच किया हूं वही दो वायर, एक आपका कंडेंसर माइक और एक जो थ्री पॉइंट फाइव एम का जब उतना रहेगा। लेकिन हमको इको, इको जीरो कर देना, इको नहीं डालेंगे, क्योंकि हम इको डाल देंगे ना फिर Audacity में इको रिवर्ब देंगे तो हमारा डबल इको हो जाएगा, डबल रिवर्ब बेस बन जाएगा। तो हम अभी क्या करेंगे, हमारा v8 sound card का थ्रू हमने रॉ वोकल रिकॉर्ड करेंगे। रॉ वोकल रिकॉर्ड करने के बाद यहाँ पे जो मैं Audacity का ट्यूटोरियल दस स्टेप बताया हूँ वो स्टेप आप फॉलो कर दीजिए और आपका गाना स्टूडियो जैसा बन जाएगा। रॉ वोकल, बिल्कुल रॉ वोकल रिकॉर्ड करेंगे और रॉ वोकल इसका नीचे रिकॉर्ड होगा। तो चलिए अभी मैं रिकॉर्ड करके दिखाता हूँ। ट्रांसपोर्ट रिकॉर्डिंग, रिकॉर्डिंग ए न्यू ट्रैक। तो रिकॉर्डिंग ए न्यू ट्रैक जब करूंगा नीचे शुरू हो जाएगा हमारा, बिल्कुल रॉ वोकल रिकॉर्ड होगा, बिल्कुल रॉ वोकल रिकॉर्ड होगा। तो रिकॉर्ड स्टार्ट करेंगे।
तू आज मेरी रूह से जो गुजर गई है, सांस मेरी सोच के ये निखर गई है।
बस इतना ही रहने दीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि मैं पूरा लंबा करना नहीं चाहता हूँ। आपको मेरा चैनल पे वीडियो देखिए, पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। सिर्फ ये नहीं तो आप मुझे मैसेज कीजिए। इसको मैं आपको सिर्फ दिखाने के लिए सैंपल कर रहा हूँ, तो आप तो म्यूट अभी देखिए ये रॉ, बिल्कुल रॉ वोकल है, इसको म्यूट कर देंगे। देखिए कारोकी को, ये बिल्कुल रॉ वोकल है, आप सुना देता हूँ।
तू आज मेरी रूह से जो गुजर गई है, सांस मेरी सोच के ये निखर गई है।
तो यही ये जो रॉ वोकल रिकॉर्ड करने के बाद आपने क्या करेंगे, Audacity का मैं जो ट्यूटोरियल बताया हूँ दस जो Golden Effects, यही Golden Effects इसमें डाल दीजिए और आप देखिए आपका गाना सब कुछ चैलेंज करने वाला गाना बन जाएगा। अच्छा खासा पहले जो रिजल्ट आपको मिल रहा था और ये जो मैं फार्मूला बताया, जो दो रोल, दो स्टेप्स, दो टेक्निक बताया, इसमें आप यूज करके देखिए आपका डिफरेंस आपको खुद को ही पता चल जाएगा। फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है ये जो भी इंफॉर्मेशन मैं दिया आपको हेल्पफुल होगा, क्योंकि ये पूरा मैं प्रैक्टिकल करके देखा हूँ और सेम आपको शेयर किया हूँ। इसमें कोई भी शॉर्टकट नहीं बताया हूँ, झूठ भी नहीं बताया हूँ, पूरा प्रैक्टिकली जो है सही बताया हूँ। फिर भी बाई चांस मैं और आपका कुछ डाउट है, मैं पूरा नहीं कर पाया, नहीं बोल पाया, तो प्लीज़ मुझे मैसेज कीजिए, मैं आपका नंबर, मेरा नंबर शेयर करूँगा। आप खुल्लम खुला मुझे व्हाट्सएप में फास्ट मैसेज कीजिए, उसके बाद मैं कॉल करूँगा, बात करेंगे, जो भी डाउट है पूरा क्लियर करूँगा। आप मेरा दोस्त है साहब, आपका हर डाउट मैं क्लियर करूँगा, ये मेरा वादा है। तो मिलेंगे और एक बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्ते।